नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका TC Tailor चैनल में। दोस्तों, कुर्ते की गले की पट्टी जो होती है उसकी कटिंग और स्टाइचिंग और प्रेस सब कुछ इस वीडियो में हम कंप्लीट करेंगे। और कुर्ता किस तरीके से बनाते हैं, किस तरीके से काटते हैं, तो ये ये वाला जो पार्ट है वो आखिर का है बिल्कुल। और इससे पहले सारे पार्ट मैंने डाल दिए हैं, तो ऊपर आई बटन में आप प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं सारे वीडियो कुर्ते के। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं, या फिर चैनल पे जाके भी देख सकते हैं। तो इसका कॉलर जो है वो है पंद्रह। तो जैसे कि ये पंद्रह होता है, किसी का कॉलर मान लीजिए कितना भी हो तो उससे डेढ़ इंच आप फालतू रखें पट्टी, क्योंकि जो है वो तलपट चढ़ती है ना, तो उस वजह से। तो पंद्रह कलर है तो यहाँ पर जो है हम सवा आठ रखेंगे, जो कि साढ़े सोलह हो जाएगा, डेढ़ इंच फालतू। अब ये निशान लगा लिया हमने। अब इसके बाद यहाँ से अब देखिए इसकी हम चौड़ाई कितनी है, साढ़े चार है। तो गुलाई अपने हिसाब से कर सकते हैं, जितनी चाहें, जितनी ज़्यादा गोल काटेंगे उतना ही बेहतरीन बैठेगी पट्टी। तो लगभग यहाँ से पौने तीन इंच पे यहाँ से बिल्कुल ऐसा करके गुलाई ले जाएं इस तरीके से। ये बिल्कुल गोल में होती है, इसमें करना कुछ नहीं है, बस यहाँ से सीधा थोड़ा सा ले जाएं यहाँ तक, मतलब तीन पौने तीन इंच तक, और उसके बाद जो है गुलाई कर दें। अब इसकी छोटी अगर किसी की पट्टी हो तो आप उसी हिसाब से कम करते चले जाएं। अब गुलाई देखिए हमने यहाँ पर ये इस तरीके से करी है, दो इंच में एक सूत कम, तो इतनी आप कर सकते हैं। अब पट्टी आपको कितनी डालना है आप उतन, उतना निशान लगा लें। जैसा कि हमें डेढ़ इंच की रखना है मान लीजिए पट्टी, तो हम डेढ़ इंच का ये निशान लगा लिया हमने। अब ये तो हो गया इस तरीके से ऐसे करके। अब इसकी, अब यहाँ पर जो है हमको थोड़ा सा कम करना होता है क्योंकि ठोका आ जाता है यहाँ पर, तो हम सवा इंच यहाँ पर करेंगे, बाकी पीछे हमारी डेढ़ इंच रहेगी। ये जो नोक है यहाँ से इस तरीके से हमको आधा इंच अंदर को क्रॉस कर देना है। ये जो क्रॉस लगा है ये क्रॉस आपको दिख रहा होगा, पर ये जब कुर्ते में लगाएंगे तो बिल्कुल सीधी साफ सुथरी एकदम सीधी पट्टी बैठेगी। ऐसे करेंगे तो तिरछी हो जाएगी, ऐसे ही रखना है। अब देखिए यहाँ पर आए तो बिल्कुल सीधा आप ना करें, एक तार जो है हल्का सा मतलब अंदर के लिए ऐसे करके गुलाई आपको करना है ना, तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। तो ये हो गया। अब इस तरीके से इसको अब देखिए हमने यहाँ पर काट दी, पर कैंची हमारी सही से नहीं चली अब, क्योंकि अब हम बाद में सेट करेंगे इसको।
अब देखिए ये यहाँ पर सीधा है, यहाँ पर थोड़ा सा निकला हुआ लग रहा बाहर के लिए, तो हम इसको हम पतला करके लेवल में लाएंगे। तो बिना पैटर्न काट रहे हैं क्योंकि जो है पैटर्न यहाँ पर नहीं है। और इसके ठोंके जो है एक इंच एक सूत आप कर दें। तो देखिए ये इधर की एकदम सेम में आ गई एक। तो ये हम अब हमारी कुर्ते की पट्टी कट गई। तो दोस्तों यहाँ पर जो है हमने इस तरीके से इसको पट्टी को चिपका लिया है, आप देख सकते हैं। पट्टी को चिपकाने के बाद जो है आपको पैर पर दबाव निकाल के, चारों तरफ पैर पर दबाव निकाल के काट लेना है और उसके बाद बीच का कुटका लगा लेना है। इतना काम आपको कर लेना है, ठीक है ना। उसके बाद जो है फिर आपको इस तरीके से कपड़ा लेना है और इस पर हम रख देंगे। जितना हमारा इधर निकले उतना ही हमारा इधर निकले, मतलब सीधे रहना चाहिए, नीचे का हिस्सा ज़्यादा रहेगा। ये एक चीज़ का आपको ध्यान रखना है, ये जो गुलाई वाला हिस्सा है ना, इस तरीके से खमी वाला जो अंदर के लिए है धसा हुआ, ये जो है ये ऊपर का हिस्सा होता है। और ये जो ज़्यादा राउंड वाला ऐसा करके होता है तो ये जो है मतलब ऊपर के लिए भाग रहा है, ये नीचे का है और ये ऊपर का होता है। तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। अब हम क्या करेंगे, सीधे यहाँ से जो है सिलाई लगा देंगे। अब देखिए हमने ये चाक यहाँ से स्टार्ट करा है, जहाँ से ये पेस्टिंग है, जहाँ से कपड़ा है यहाँ से नहीं स्टार्ट करा है, जहाँ से ये पेस्टिंग है यहाँ से स्टार्ट करा है। तो आपको भी यहीं से स्टार्ट करना है और नीचे का हिस्सा नम ना आए ज़्यादा, बस खींचते रहें हल्का सा। जब आप सिलाई लगाएं तो जो किनारी है बिल्कुल इससे थोड़ा सा इधर हटा के सिलाई लगाएं, ताकि जब हम पलटें तो हमें कोई प्रॉब्लम ना हो। क्या है, बिल्कुल जड़ से आप लगा देंगे पेस्टिंग का सिलाई, फिर उसमें जो है लब चमकने लगती है बाहर के लिए। तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना, थोड़ी हटा के इधर लगाना होती है जिसमें भी लगाएं पेस्टिंग में। तो देखिए ये हमारा इतना काम हो गया। अब इसके बाद जो है आपको हाथ से इसमें कच्चा नहीं डालना है, कुछ भी नहीं करना, सब मशीन से ही मैं आपको बता दूंगा, बहुत ही आसान तरीका। तो इसको इस तरीके से आपको काट लेना है ऊपर वाले को, इस तरीके से। जिधर हमने सिलाई लगाई है उधर का दबाव निकाल देना है।
तो ये दबाव निकल गया। अब यहाँ पर जो है आप लगभग पौन इंच नीचे का जो हिस्सा है अस्तर वाला, वो पौन इंच बाहर निकाल के इस तरीके से कपड़ा छोड़ दें, ठीक है ना। इसके बाद इसको पलट लें इस तरीके से और नोक निकाल लें। ये हमने और ये हमने नोक निकाल ली और ये वाला भी पलट लें और नोक निकाल लें। इतना काम करने के बाद अब हमें चलना है एक बार प्रेस पे। देखिए एक बार ये पट्टी पे प्रेस पे चाहना ज़रूर होता है, तो चाहे तो इस पर ऐसे भी लगा सकते हैं, पर ऐसे क्या है उतनी वो फिनिशिंग नहीं आती है जितनी आना चाहिए। प्रेस से एकदम बहुत ही बेहतरीन आती है, तो एक बार प्रेस पे तो चलना ही होगा। तो चलिए चलते हैं प्रेस पे। तो दोस्तों अब जो है, अब यहाँ पर सबसे पहले हम इसको तोड़ लेते हैं पट्टी को। तो सबसे पहले साफ़ करेंगे ताकि हमारी लब ना चमके बिल्कुल। इस तरीके से कर लेना है आपको। उसके बाद जो है इधर साइड से भी अब ये देखिए ये कुछ इस तरीके से आ गई है पट्टी एकदम बेहतरीन। अब इसको तोड़ना है। अब तोड़ना कैसे है तो वो मैं आपको बताता हूँ। अब देखिए ये नीचे का हिस्सा है वो तोड़ना होता है, ये तो हमारा चढ़ जाएगा, इस पर हम सिलाई लगाएंगे ये चढ़ जाएगा। नीचे का हिस्सा या तो आप सुई से मतलब कच्चा डालें तो ये आएगा, या तो ऐसे। अब ऐसे ही हम इस आपको जुगाड़ बताते हैं जिससे जो है आपको सुई की झंझट नहीं करना पड़ेगी। तो आपको इतना तोड़ना है। देखिए ये जो है ये, ये मतलब इससे थोड़ा सा हवा भर बढ़ा के ऐसे अगर बिल्कुल तोड़ेंगे तो ये उतर जाएगी सिलाई। तो आपको ऐसे इस तरीके से थोड़ा सा बढ़ा के तोड़ना होता है। चाहे तो आप सुई से भी डाल सकते हैं। तो इसको हम देखिए हम तोड़ते हैं तो बिल्कुल जड़ से इसको नहीं हमको तोड़ना है, ऐसे करके ऐसे करके बिल्कुल जड़ से इसको एक सूत जो है कम रखना है ऐसे करके, ठीक है ना। तो ऐसे हम इसको देखिए ये, ये है, इसको हम इस तरीके से तोड़ लेते हैं। ये हमने हल्का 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 तोड़ना है पहले शुरुआत में। अब ये इस तरीके से कुछ हो गया। अब इसके बाद जो है फिर आपको ऐसे करके रखना है इसको, और इस तरीके से। आ गया ना वैसे ही। तो इसमें बस आपको अब मतलब प्रेस से तो ये चपक जाग गया है, अब खाली बस सिलाई लगा देना है। पर सिलाई कैसे लगाना है ये भी देख लेना।
तो ये अंदर की देखिए, अंदर का हिस्सा है, ये टूट गया ना प्रेस से बहुत ही आसानी से। और कच्चा डालते तो बहुत ज़्यादा दिक्कत होती, फिर उसमें पड़ भी नहीं पाता है उतना, मतलब बेहतरीन नहीं आता है जितना प्रेस से गुलाई आती है। बाकी आपकी मर्ज़ी, आप चाहे तो कच्चा भी डाल सकते हैं सुई से और चाहे तो ऐसे ही भी बना सकते हैं। ये गुम सिलाई वाली में मैं आप बता रहा हूँ, वैसे तो आप जो होती है ना इसके ऊपर सिलाई लगती हैं जो, तो वो वाली तो बिना तोड़े ही लग जाती है आसानी से। तो उस पर भी कभी जल्द ही वीडियो ले आऊँगा, वो भी बता दूँगा। तो बाकी का ये जो है इसको हम काट देंगे ताकि हमारी पट्टी जो है इसमें कहीं पर भी वो ना आए, मतलब कपड़ा हमारा चमके ना दूर से। तो इतना इतना काटना है, ज़्यादा नहीं काटना है, फिर वो निकल जाए वरना। तो अब हमारा काम ये हो गया, अब हमें सिर्फ चढ़ाना चढ़ाना है इसको। अब ये देखिए इधर साइड से भी। तो दोस्तों इस तरीके से आप देख सकते हैं बिल्कुल सही आई है पट्टी हमारी तो है। अब हम इसको चढ़ाते हैं, तो इस तरीके से हम रखेंगे और ये इसको हटा देंगे और पेस्टिंग वाला हिस्सा ऐसे करके रख देंगे। इतना चढ़ाने के बाद आपको एक बार नाप लेना है, तो नापने के हिसाब से ही आप चढ़ाएं बिल्कुल। पट्टी में आपके नम नहीं आना चाहिए, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। अब जैसा कि देखिए ये यहाँ पर थोड़ा सा आउट है सेंटर, तो सेंटर आउट है तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर जो है थोड़ा सा इसको कंधी में दबा देंगे। तो जिससे क्या है, अगर आपका थोड़ा बहुत हाला बड़ा है तो नम आ जाती है ना, हाला अगर बड़ा हो हल्का सा तो वो नहीं आएगी, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। अब इसके बाद चढ़ा देंगे।
पट्टी चढ़ाएं तो आप नापते ज़रूर रहें, क्योंकि जो है नापेंगे तभी एक बराबर आएगी। ऐसा नहीं आखिर हम नाप रहे हैं फिर पता चले नम आने लगे, फिर एक ही जगह पे नम डाल दी, तो वो चीज़ नहीं होना चाहिए। मतलब एक सफाई आना चाहिए। छोटा है तो पूरे खींचते चले जाएं हल्का सा, ज़्यादा छोटा है तो छांट लें। तो इसके जड़ में लगाएं, उसके बाद जो देखिए इस तरीके से आपकी पट्टी आएगी। तो अब जो है अब हम इसमें, ये मेरा तो पहले से टूटा हुआ है, अब इसी में कच्चा आप चाहें तो ना, अगर प्रेस से ना तोड़ें तो आप कच्चा डाल लें, पर हमने तो तोड़ लिया था पहले ही, तो हम ऐसे करके रखेंगे इसको इस तरीके से। और मेरा टूटा हुआ है तो हम ऐसे ही अब लगा देंगे सिलाई। तो तोड़ने का यही फ़ायदा होता है बस, और थोड़ा ज़्यादा हमने इसलिए तोड़ते हैं ताकि जो है हमारी सिलाई ना उतरे। तो अब हम जो है इस पर लगाते हैं और इसकी जड़ में सिलाई। तो ये जब सिलाई लगाएं तो नीचे का पल्ला आप देखते रहें, बिल्कुल संभाल के लगाना होती है, थोड़ी थोड़ी करके, ताकि आपकी सिलाई उतरे ना। ऐसा नहीं है एकदम आपने लगा दी और जड़ में ही सिलाई रहे, तभी तो पट्टी आएगी बेहतरीन एकदम। फिर नीचे देख लें, फिर दबाव बिल्कुल फर्स्ट क्लास एकदम साफ़ सुथरा रखें। बाकी इधर वाला भी ठोंका अपना संभाल लेना है और जो है नीचे की साइड से। अब मैं आपको दिखाता हूँ।
अब इधर साइड में देखिए एकदम, तो ये इधर साइड के है, अभी इसे प्रेस नहीं लगी है पट्टी पे, तो देखिए बिल्कुल लपकी सिलाई जड़ में आई है। और ये जो है सीधी तरफ का है एकदम, तो ये पट्टी जो है ये सीधी तरफ की है। तो इस तरीके से आप जो है इसको चढ़ाएं। तो इसमें अब तो ये प्रेस लगेगी, उसके बाद एकदम खड़ी एकदम आएगी बेहतरीन। तो इस तरीके से आपको बनाना है। तो उम्मीद करता हूँ आपको पता चल गया होगा किस तरीके से इसकी पट्टी बनाते हैं और चढ़ाते हैं। ऊपर सिलाई की वाली पट्टी अगर हमसे कमेंट करेंगे तो वो भी मैं आपको बना के दिखा दूंगा। तो वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें। मिलते हैं नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।